वेल्कम टू मारवल फुचर फार्ट हिंदी इंडिया तुछ रिशुव करते हैं तो अमेरिकाई 24 का बिल्ड वीडियो बना रहा हूं तो फटाफटो देख लो सुन लो समझ लो शॉटकट में बता रहा हूं बागी के बिल्ड वीडियो चेक आउट कर देना उससे तुमको का काड़ा में का बिल्ड वीडियो होकाई का बिल्ड वीडियो अभी रिसेंटली बनाया है तो वो जाके देख लो उसके अंदर से काफि सारी इंफोर्मेशन तुमको मिल जाएगी और कैसे क्या बिल्ड करना है कहां से कुमसा मुटियर मिलना है उसके उपर ऑलड़े में यूटूब पर सर्च मानना और मेरा चालना का नाम जोड देना उसमें तुमको वीडियो मिल जाएगी उसके बाद में यहां पर मैं अमेरिका चावेस को क्रिटिकल डामेज 200% क्रिटिकल एड 75 अटक स्पीड 130 एंड इसका माक्सममेश भी तुम कॉमेशन के हिसाब से तुम बागी की चीज़े अटेक स्पीड और स्किल को डूर्शन तुमारे क्यरेक्टर और कॉमिक करके बिसिक के बोनस मोनस के उपर से डिपेडिंग रहेगा वैसा तुम उसको मैनेज कर सकते हो आगे जो उसके स्किल्स है वह स्किल्स होड करकर रहो यह फिजिकल अटक करने वाल बागी यहाँ पर ixor said bonus में अंगियाफल्क, overdrive या hawk I.38 set bonus में से कोई भी देता हूं यह दिया मैंने इसको यह दे दिया जिस्टिस वाला artifact दे सकते हो character details में तुमको काफे सारी information मिल जाएगी character details में जाके तुम कौन से character को कौन सा artifact लग सकता है उसकी detail वहाँ पर में पढ़के उसको वो artifact दे सकते हो ठीक है और रही बात इसको obelisk की तो obelisk में इसको 200% का 160 का damage proc दे सकते हो जिसे abex में female type combat type category में abex करने के लिए काम आएगी तो इसको 200% या 160 का damage proc दे सकते हो obelisk में और इसको ctp अगर देना है तो ctp कौन सा देना है वो थोड़ा check out कर लेते हैं इसको लोग pvp build दे रहे है तो अगर तुमको इसको abex में यूज करना है तो obelisk के दे सकते हो obelisk अच्छा रहेगा क्योंकि ctp दोगे तो निकालने में भी दिक्कल जाएगी इसलिए obelisk बेटर है obelisk थोड़ा सब ज़्यादा easy है manage करना कुछ लोगों ने इसको destruction दे रहा है वो भी ctp reforge मारक है और cynic alex ने ctp authority दे रहा है pvp ctp है और इसको pvp ctp pvp के लिए दिया होगा जो कि इसने पहले भी pvp video में अमेरिक चाब इसको use किया था तो मेरे कासे तुमको इसको pve में use करना है अगर अमेरिक चाब इसको pve में use करना चाते हो तो obelisk कर दे सकते हो कोई दिक्कत नहीं है और अच्छा कासे उसके बस में healing है और काफे अच्छे skill bonus है तो मेरे को तो यह character में कोई दिक्कत नहीं लग लिए skill no 3 में ignore target है वगर वगर अच्छे bonus दिये होए है तो इसको pve में use कर सकते हो decrease all basic defense है 30% का recovery भी है और काफे अच्छे अच्छे bonus है और strategy के increase करने वाले bonuses भी है तो मेरे को नहीं लगता कि यह काम कर लेगी abx में और तुमको अगर लगता कि abx में काम कर सकती है powerful है अच्छी है useful है तो इसको तुम abx के लिए use कर सकते हो obelisk के देदेना better रहेगा city पी देने सच अच्छा रहेगा obelisk के देदो क्योंकि अगर in future में इसका character का change होता है या ranking change होती है या इसका build up change होता है तो फिर ऐसे category के लिए फिर इसको आगे modify करना आसान हो जाएगा obelisk के साथ में तो इसको damage proc देदेना obelisk के साथ में अच्छ 40% increase of HP मिला हुआ है all characters के लिए और बाकी के कुछ bonus वगेरा मिले हुए है तो यह वाला जो uniform है latest uniform है और इस uniform को ही purchase करना बाकी uniform purchase मत करना पुराने uniform बेकार है ठीक है किसी भी character का uniform तुम अगर लेना चाते हो या purchase करना चाते हो तो latest वाले ही लेना पुराने वाले मत लेना ठीक ह पुराने वाले अगर लेते हो तो उसके पीछे कोई की reason होगा तो वो reason को पहले समझ लो परे वीडियो देख लो उसके पीछे का reason पहले पता लागा लो पुरी सर्च लिकर लो details निकाल लो और उसके बाद में ही पुराने uniform के तरफ में देख नहीं खरा ठीक है तो उसके जाना वहाँ पर में playlist है प्लेडिस्ट में character build video है तो वो जाके देख लो और कफी सारी character के build video बना की रखे मैंने तो वो भी जाके देख लो और कौनसे character को कौनसे ctp कौनसा artifact और बाकी के कौनकों से material है कौनकों से character को कौनसा material देना है उसके उपर और अब रिसेंटली बीड दोस आ जाने चाहिए उसके बाद मैं ID चेक वीडियो बनाऊंगा तो लाइक करो शेयर करो सस्काइब करो धन्यवाद